नमस्कार दोस्तों, बीसी यानी Bollywood chaloge में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं दरअसल सनी देओल और अनिल कपूर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो सनी देओल इस समय काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में बने हुए हैं। अपनी Movie को लेकर के, गदर टू को लेकर के उनकी चारों तरफ चर्चाएँ हो रही है। इसी बीच एक किस्सा निकल करके सामने आया है। वो किस्सा है दोस्तों अनिल कपूर और सनी देओल का। देखा जाए तो ये दोनों बहुत बड़े स्टार हैं और इन दोनों के पास ना ही फिल्मों की कमी है और ना ही इनको शोहरत की कमी है। कौन सा ऐसा व्यक्ति होगा फिल्मों से जुड़ा कि जो इन दोनों बड़े सितारों को नहीं जानता। और देखा जाए तो नब्बे के दशक में इन लोगों की बॉलीवुड में एक तरीके से तूती बोलती थी और सनी देओल तो इतने गुस्से वाले थे कि उनको, उनसे सब कोई डरता था। यहाँ तक कि बताते हैं कि एक बार सनी देओल तो डर Movie के दौरान उन्होंने अपनी पैंट तक फाड़ डाली थी। इसका मतलब कि सनी देओल को गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है और इसी बीच, इसी गुस्से के चलते सनी देओल की जो लड़ाई है वो अनिल कपूर से भी हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, ये बात है उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब फिल्म आई थी राम अवतार, और इसी के साथ ये दोनों दो फिल्म की शूटिंग और कर रहे थे। एक, एक का नाम था इंतकाम और दूसरे का नाम था जोशीले। और इसी दौरान जब जोशीले फिल्म की शूटिंग चल रही थी, शूटिंग के दौरान डायलॉग को लेकर दोनों में बहुत कहा सुनी हो गई। और जब इसका पोस्टर रिलीज हुआ उसमें अनिल कपूर का नाम सबसे ऊपर था और सनी देओल का नाम नीचे था, जो सनी देओल को काफ़ी गुस्सा लगा। और जब ये फिल्म रिलीज हुई तो अनिल कपूर की चारों तरफ वाहवाही होने लगी, जिससे सनी देओल और नाखुश हो गए। और इसी के चलते वे उनकी जो दूसरी Movie थी जिनका नाम था जोशीले, जोशीले Movie में ये दोनों एक साथ शूटिंग कर रहे थे। और शूटिंग के दौरान दरअसल एक सीन ऐसा था जिसमें सनी देओल को गला पकड़ना था अनिल कपूर का। तो सनी देओल इतना जोश में आ गए थे, उन्होंने अनिल कपूर का इतना तेजी में गला पकड़ लिया था कि अनिल कपूर सांस भी नहीं ले पा रहे थे। और डायरेक्टर ने कट भी बोला था, लेकिन इसके बाद सनी देओल ने अनिल कपूर का गला नहीं छोड़ा। और फिर बहुत देर बाद जब गला छोड़ा, दोनों को छुड़ाया गया और दोनों के बीच इतना मतभेद पैदा हो गए कि आज तक ये दोनों बड़े स्टार एक साथ इन्होंने बात भी नहीं करी। और देखा जाए ये लोग किसी इवेंट में भी एक साथ नहीं दिखाई दिए। हालांकि दोनों बहुत बड़े स्टार हैं, इन दोनों को ऐसा नहीं करना चाहिए था।
क्योंकि ये सब छोटी मोटी बातें होती रहती हैं और जो इनके फैंस होते हैं उन पे भी देखा जाए कुछ असर पड़ता रहता है। तो दोस्तों, आपको कैसी लगी हमारी video comment में हमें ज़रूर बताइए और इन दोनों के झगड़े में आप बताइए किसकी गलती थी किसकी नहीं थी। हम आपके लिए ऐसी video बनाते रहेंगे। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।